Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope guys आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी लाइफ में अच्छा ही कर रहे होंगे। सो, आज की रीडिंग का जो टॉपिक है वो ये है कि लोग आपसे जलते क्यों हैं। ओके, आज की रीडिंग में हम यही देखेंगे कि लोग आपसे जलते क्यों हैं। टाइमलेस रीडिंग रहेगी तो जब मिलेगी तब रेजोनेट करेगी। साथ ही जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, सो प्लीज़ ओपन माइंड होकर देखिएगा। जितना रेजोनेट करता है उतना ही रखिए, बाकी का छोड़ दीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आए। और ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है तो उसके लिए thank you so much. So देख लेते हैं लोग मेरे व्यूअर्स से क्यों जलते हैं। ओके ओके, तो लोग आपसे इसलिए जलते हैं, जो अभी तक मुझे दिख रहा है वो ये है कि लोगों ने ना आपको पास्ट में बहुत ज़्यादा ही मिसजज किया है, या फिर मैं कह सकती हूँ बहुत ही ना फॉर ग्रांटेड लिया था। उन्हें ऐसा लगता था कि आप ना एक ऐसे पर्सन है जो अनवर्दी है, आपकी कोई वैल्यू नहीं है, आपकी कोई रिस्पेक्ट नहीं है, आप लाइफ में कुछ नहीं कर पाएंगे। ओके, ये स्पेशली एट नंबर वाले हो सकते हैं, एट, सेवनटीन, ट्वेंटी सिक्स वाले हों, या इनका मूलांक भाग्यांक कैसे भी हो, अगस्त में बर्थडे आता हो ऐसा हो सकता है, या सेवन नंबर वाले हो सकते हैं ये। तो सेवन, फोर्टीन, ट्वेंटी फाइव को इनका बर्थडे आता हो, या जुलाई में इनका आता हो बर्थडे, ऐसा हो सकता है। ठीक है, तो इस पर्सन ने ना आपको बहुत ज़्यादा ही फॉर ग्रांटेड लिया था। अगर ये डेट रेजोनेट नहीं भी करती है तब भी आपकी सिचुएशन के बेस पे आप देखिएगा, ठीक है। अगर डेट नहीं भी मैच करती है तब भी रीडिंग मैच करेगी। तो ये मुझे ना एक ऐसा पर्सन लग रहा है जिसने ना आपको बहुत ज़्यादा ही फॉर ग्रांटेड लिया था। इसकी नज़र में ना आपकी कोई वैल्यू नहीं थी। ये सोचता था ना कि आप ना एक ऐसे ही हो, टाइम पास हो, ठीक है। अब चाहे ये लव रिलेशनशिप में हो या फिर आपके आसपास में हो, पर ये एक स्पेसिफिक पर्सन भी हो सकता है जो आपसे बहुत ज़्यादा ही जलता है, क्योंकि उसे लगा नहीं था कि आप लाइफ में ना बहुत कुछ अचीव कर लोगे या लाइफ में ना आप इतना खिल के बाहर आओगे, उन्होंने कभी नहीं सोचा था। ओके, तो अभी ना ये पर्सन जो है बहुत ज़्यादा गिल्टी है, क्योंकि इसने ना बहुत आराम से बैठ के ना आपकी सक्सेस को देखा है, या जो आपने ना सब्र दिखाया था, आपने अपने टाइम का वेट किया, आपने ना ये नहीं कि इस पर्सन को जो है मुंह तोड़ जवाब दूं या इस पर्सन से झगड़ा करूं, कुछ नहीं किया आपने, जस्ट बैठ के ना सुनी। जो लोग आपके लिए उल्टा सीधा बोलते रहते थे या लोग जो आपको फॉर ग्रांटेड लेते रहते थे, वो चीज़ आपने बहुत हद तक बर्दाश्त की, बट अब ना उसका ही फल है कि आप ग्रो कर रहे हैं, शाइन कर रहे हैं। इस पर्सन को ना इस चीज़ का गिल्ट है कि इसको ना आपको लाइटली नहीं लेना चाहिए था, आपको सीरियस लेता ना तो आज इस पर्सन के साथ ना आपका कनेक्शन होता, ये पर्सन आपके फ्रेंड लिस्ट में होते, या तो ये पर्सन जो है ना इस बात से गिल्टी है, इस बात से परेशान है या इस बात से जलता है कि अब आप उसको अपना एक फ्रेंड नहीं मानते हो, अब आप उस पर्सन से ना कोई भी कनेक्शन नहीं रख रहे हो और वही चीज़ की ना उसे जलन है, क्योंकि उसे दिख रहा है कि आप आगे बढ़ रहे हो, आप ग्रो कर रहे हो, शाइन कर रहे हो, बट उसमें ना उसकी कोई भागीदारी नहीं है। ओके, और इसी वजह से ना ये पर्सन चल रहा है। ये आपके कज़न में हो सकते हैं, कज़न ब्रदर या सिस्टर ये भी हो सकते हैं, ये आपका कोई अच्छा फ्रेंड हो सकता है जिसने ना हमेशा आपको मैनिपुलेट किया, जिसने हमेशा चाहा कि आप तो नीचे रह जाए और वो हमेशा आपसे ऊपर ही रहे दो कदम। और ये आपके रिश्तेदार में भी हो सकता है, बट कोई ख़ास इंसान है जो अभी फ़िलहाल बहुत ज़्यादा जेलिसी रख रहा है और उसका रीज़न यही है कि आप जो ग्रो कर रहे हैं, शाइन कर रहे हैं, वो चीज़ उसे बर्दाश्त नहीं हो रही है। और जिस तरीके से आप दोनों के बीच सेपरेशन हुआ है, ओके, जब आपको ये चीज़ समझ आई कि ये पर्सन जो है आपसे जेलिसी रखता है, ये पर्सन नहीं चाहता है कि आप सक्सेस पाएँ, तो आप इस पर्सन से जो सेपरेट हुए हैं ना, इस पर्सन से जो अलग हुए हैं, वो चीज़ का भी इस पर्सन को गिल्ट है। बट ये आपसे हेट करता है, ये आपसे जलता है। ये इसलिए जलता है क्योंकि कहीं ना कहीं इसको ऐसा लगता है कि ये आपसे बहुत कुछ सीख सकता था, या ये पर्सन ना इस बात से भी जलता है जिस तरीके से आप ग्रो कर रहे हो, शाइन कर रहे हो और उसकी जो लाइफ है वो वहीं के वहीं स्टक है, वो चीज़ को देख के भी ना इस पर्सन को जलन होती है। ये आपको ना एक ऐसे पर्सन के तौर पे देखता है जो भीड़ में अलग है और यूनिक है, जो आ, मैं कहूँ सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है, ओके। और इसी वजह से ना ये पर्सन जलता है क्योंकि आप में ना एक यूनिकनेस है जो उस पर्सन में नहीं है और वही चीज़ वो आपसे सीखना चाहता था, लेकिन राइट टाइम पे आपको उस पर्सन का जो है रियल फेस देखने मिल गया, या आपने देख लिया, बहुत टाइम तक आपने बर्दाश्त भी किया हो, ऐसा भी हो सकता है। आपको लग रहा था कि नहीं मुझे इस पर्सन के साथ अलग नहीं होना है, या मेरा बेस्ट फ्रेंड है, या ये मेरे रिलेशन में है, या इस पर्सन से मैं प्यार करता हूँ या प्यार करती हूँ, वो वाली चीज़ें भी हो सकती हैं, ओके। बट ज़्यादातर लोगों के लिए मुझे फ्रेंड ही लग रहा है आपका, जो आपसे बहुत ज़्यादा जेलिसी रख रहा है। और जलन यही है कि वो आपको ना मैनिपुलेट नहीं कर पाया, कहीं ना कहीं ना वो आपको ऐसा बना देना चाहता था कि भीड़ में ना जो भीड़ है उसी तरीके से भेड़ चाल चलो आप, लेकिन वैसा हुआ नहीं कुछ, ठीक है। आपने अपनी यूनिकनेस नहीं खोई, आपने ना इस पर्सन को ज़रा भी ना उसके मन की नहीं करने दी, ओके। तो वो भी एक रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से ये जेलिसी फील करता है।
और कहीं ना कहीं ना इस पर्सन को ये भी चीज़ें समझ आती है कि आप एक ऐसे इंसान हैं जो सॉफ्ट हार्टेड है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी आके बेवकूफ़ बना दे। आप अपनी पावर को जानते हैं, आप अपनी पावर में रहना अच्छे से जानते हैं, ओके। आपको पता है कि कैसे, किस तरीके से किस रिश्ते को निभाना है, वो चीज़ें भी हैं। और वही चीज़ की वजह से ना ये पर्सन आपसे जेलिसी रखता है। इस पर्सन को ऐसा लगता था कि आप ना इस पर्सन से सारे सीक्रेट शेयर कर दोगे या जो आपकी सक्सेस का जो मंत्रा है ना वो आप इसे शेयर कर दोगे, क्योंकि ये पर्सन जो है आपकी गुड लिस्ट में है। बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। आपने जो जिस तरीके से आप सक्सेस पा रहे हो या ग्रो कर रहे हो आप आगे लाइफ में, वो चीज़ आप किसी से शेयर नहीं करना चाहते, क्योंकि हर इंसान ना वो देखता है कि फल कितना मिला, लेकिन उसके लिए जो मेहनत की है, हार्डवर्क की है, वो चीज़ कोई नहीं देखना चाहता है, ना ही वो चीज़ कोई करना चाहता है। हर इंसान को ये है कि हाँ भाई मुझे पका पकाया फल मिल जाए, लेकिन उसके लिए जो मेहनत करनी होती है उस चीज़ को ना कोई भी एडमायर नहीं करता है। वो उस चीज़ की ना सिर्फ वैल्यू आपके घर वाले कर सकते हैं या आपके वो ख़ास लोग जो आपके लिए लॉयल्टी रखते हैं, उन्हें पता है कि आपने कितनी मेहनत की है या आप कितनी शिद्दत से आगे बढ़ रहे हैं या कितनी मेहनत आप लगा रहे हैं। बाकी सबको तो वो फल दिखता है, वो रिवॉर्ड दिखता है, या जिस तरीके से आप अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, कहीं ना कहीं आपकी ट्रांसफॉर्मेशन ना बहुत हुई है। जैसे आपकी पर्सनैलिटी में चेंज आना हो, आपका ड्रेसिंग स्टाइल चेंज हुआ हो, या फिर आपने सेल्फ ग्रूमिंग पे बहुत ज़्यादा ही ध्यान दिया हो और अपनी कम्युनिकेशन स्किल भी काफ़ी इम्प्रूव की हो आपने, ऐसा हो सकता है, जिसकी वजह से ना ये पर्सन जो है बहुत हद तक ना जेलिसी रख रहा है, क्योंकि उसे ऐसा लगता था कि उसका जो मैनिपुलेशन है ना वो आप जैसे इंसान पे चल जाएगा। आप ना रिश्तों की वैल्यू ज़्यादा करते हैं, आपकी नज़र में ना रिश्ते काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं और चीज़ों से। और ये पर्सन ना थोड़ा लालची टाइप का हो सकता है, ग्रीडी टाइप का पर्सन होगा और बहुत ही चालाक होगा। इसको ऐसा लगा था कि ये ना आपको मैनिपुलेट कर सकता है अच्छे से, ये ना आपको अपनी मीठी बातों में फंसा सकता है, बट वो चीज़ें जब नहीं हुई ना तो वही चीज़ ना जेलिसी का कारण बन गई। और ये ना मुझे ऐसा लग रहा है कि बनता तो फ्रेंड था, बट शायद इसका ना रियल साइड कुछ और थी। जैसे मुझे यहाँ पे पॉलिटिक्स के कार्ड की एनर्जी लग रही है कि ये इंसान ना मतलब दिखने में काफ़ी अच्छा हो सकता है, ओके, बहुत ही डिसेंट वे में बात करता होगा, लेकिन इस पर्सन की ना जो एनर्जी है वो ऐसी होगी डेविल वाली, या फिर इस पर्सन की एनर्जी ऐसी हो सकती है कि जहर उगलना, ओके, ऐसा हो सकता है ना इस पर्सन को गॉसिप करना बहुत पसंद हो, वो चीज़ें हो सकती है। साथ ही मुझे ऐसा भी लगता है कि ये पर्सन जो है ना हमेशा ना आपकी गुड लिस्ट में रहना चाहता था, क्योंकि ये पर्सन ना बहुत सेल्फ सेंटर्ड बिहेव करने वाला पर्सन है और इसको हमेशा ना ऐसा लगता था कि मेरा काम बनना चाहिए, मैं आगे बढ़ना चाहिए, और इसको हमेशा ना दूसरे की सक्सेस ना हज़म नहीं होती थी।
दूसरे की सक्सेस को ना ये ज़रा भी हज़म नहीं कर सकता है। इस पर्सन की नज़र में ऐसा है कि भाई मैं सबसे परफेक्ट हूँ, वो सेल्फ ऑब्सेस्ड पर्सन थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। अगर मैं लुक्स की बात करूँ, अगर देखें थोड़ा हम कि ये कौन पर्सन हो सकता है, दिखने में कैसा होगा, क्योंकि जहाँ तक मुझे लगता है ये पर्सन ना दिखने में काफ़ी स्मार्ट हैंडसम सा होगा। अगर लड़की है तो बहुत सुंदर होगी और इसी वजह से ना सेल्फ ऑब्सेस्ड होगा ये पर्सन। इसको ऐसा लगता होगा कि भाई आ, मेरी कहने से या मेरे मैनिपुलेशन से ना हर इंसान जो है बहकावे में आ जाएगा। मतलब मेरी खूबसूरती या मेरी स्मार्टनेस की वजह से ना हर इंसान जो है इजीली बेवकूफ़ बन सकता है, बट ऐसी चीज़ें नहीं हुई आपके साथ तो नहीं हुई, औरों का पता नहीं, बट आपके साथ वो चीज़ें चली नहीं। और इसी चीज़ का ना इसे बड़ा गिल्ट है या इसी चीज़ को लेके ना ये बहुत ज़्यादा ही जेलिसी फील कर रहा है, क्योंकि इसको ऐसा फील हो रहा है कि भाई क्यों, लाइक ये इंसान क्यों नहीं मैनिपुलेट हुआ, मैंने दुनिया को बेवकूफ़ बनाया तो ये इंसान क्यों नहीं बना। मेन यही था इसका कि आपसे ना वो जानना है कि आपको सक्सेस कैसे मिली। आप जो भी कर रहे हो, आपका बिजनेस है, आप जॉब कर रहे हो, और कहीं ना कहीं ना उस पर्सन का वो सपना है जो अभी आप कर रहे हो, करेंटली जो अभी आप कर रहे हो वो चीज़ उस पर्सन को करनी है। कहीं ना कहीं वो पर्सन ना उस चीज़ का सपना देख रहा है कि मुझे उस जगह जिस लेवल पे अभी आप हो ना उस लेवल पे जाना है। ये गवर्नमेंट पोस्ट हो सकती है या फिर आप जैसे इन्फ्लुएंसर हो सकते हो या आप किसी तरीके का बिजनेस कर रहे हो, वो चीज़ें हो सकती है। और उस इंसान को ना वही चीज़ अचीव करनी है। उस इंसान को है कि मुझे भी ना उससे ज़्यादा सक्सेस मिले, उससे कम ना मिले। और उसी चीज़ के लिए ना उसको ये था कि आ, मुझे इस इंसान से यानी कि आपसे ना जानना है कि कैसे सक्सेस मिलती है, कैसे काम किया जाता है, कैसे उस चीज़ के लिए अप्लाई किया जाता है। कुछ ना कुछ इसका मतलब खुद का जो है ना सेल्फ सेंटर्ड बिहेवियर था, खुद की इसके मतलब से जुड़ा हुआ था ये इंसान आपसे, ओके। खुद का जो इसका मतलब था ना उसके लिए जुड़ा हुआ था ये इंसान। और अब ना वो चीज़ पूरी नहीं हो रही है, आपने इसका रियल साइड देख लिया है ना, और कहीं ना कहीं अब आप इससे कांटेक्ट में भी नहीं हो, तो उसी वजह से ये पर्सन बहुत ज़्यादा जेलिसी फील कर रहा है। अब देख लेते हैं लुक्स वाइज अगर थोड़ा आता है तो, जो मेरे व्यूअर्स से जल रहे हैं वो देखने में कैसे हैं, लुक्स वाइज कैसे हैं। डबल साइड, डबल साइड जो मैंने कहा था ना, ये पर्सन ना बहुत ही, जो उसमें मैं बोल रही थी ना कि पॉलिटिक्स का अगर आपको कार्ड याद होगा तो उसमें भी ऐसे ही है कि फेस को ऐसे दिखाता है वो पर्सन की बहुत डिसेंट है, बहुत ही रिस्पेक्टफुल पर्सन है और कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छे से बात करने वाला, और वैसे ही उसका ना पीठ पीछे से वो स्नेक है, है ना, जहर उगलता है वो। तो ऐसे ही कुछ है यहाँ पे डेथ कार्ड में भी ना वो डबल साइड दिखाई गई है। तो वही चीज़ मुझे लग रही है कि ये पर्सन ना जितना दिखने में गुड लुकिंग होगा, बहुत ही फेयर कलर का होगा ये पर्सन, फैमिली ओरिएंटेड पर्सन होगा, मैरिड होगा ये पर्सन, ओके। और कहीं ना कहीं ना ये पर्सन जो है ना आपकी सक्सेस से ज़्यादा चल रहा है, मैरिड पर्सन मुझे लग रहा है। ये पर्सन ना काफ़ी कम बात करता होगा लेकिन दिमाग बहुत चलाता होगा, बहुत ही शातिर होगा। ये ना हमेशा दूसरों को ना मैनिपुलेट करना या फिर बस अपना काम निकलना चाहिए, और चीज़ों से इसे मतलब नहीं है किसी का क्या नुकसान हो जाएगा या किसी को क्या चोट पहुंच जाएगी, वो चीज़ मैटर नहीं करती। ये इमोशनली भी ना आपको यूज़ कर सकता है अपने फ़ायदे के लिए, मतलब आपके साथ दोस्ती करना या आपके साथ रिलेशनशिप में आना, ये एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वाली चीज़ों को भी ना कर लेगा, एक्सेप्ट कर लेगा, मतलब चला जाएगा। अगर इसका कुछ फ़ायदा दिख रहा है उस चीज़ में तो ये डेफिनेटली चला जाएगा, क्योंकि यहाँ मुझे ज़्यादातर लोगों के लिए ये मैरिड पर्सन लग रहा है। कुछ कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि ये सिंगल भी हो, तो इस पर्सन ने ना आपको रिलेशनशिप का झांसा दिया हो, वही कि रिलेशनशिप में है, आपके साथ काफ़ी अच्छा रिलेशनशिप बिल्ड करने का दिखाया हो, बट ऐसा नहीं हो। ये सोशल मीडिया पे आपके साथ कनेक्टेड हो सकता है या आपकी सराउंडिंग में भी है ना ये पर्सन, और आपको पता था कि हाँ ये मैरिड है, भी आपने इस पर्सन को एक्सेप्ट किया है, तो इसका मेन मोटिव वही था, पैसों से लेके काम से लेके ज़्यादातर वही चीज़ें लग रही हैं। इमोशनल फूल नहीं है, बट इसको इमोशनली फूल बनाना बड़ा पसंद है। और देख लेते हैं लुक्स वाइज कैसा होगा, मुझे ज़रूर बताना। ये पर्सन जो है ना कुछ नेगेटिव स्पेल वगैरह भी करवाता हो, ऐसा हो सकता है। psychic लोगों से भी कनेक्ट करता हो कि मतलब बेसिकली ऐसे कुछ स्पेल वगैरह करवाना या ऐसी कुछ रेमेडीज़ करना जिससे सामने वाला जो है इन्फ्लुएंस में हो जाए, ओके, वो चीज़ें हो सकती हैं। ये पर्सन बहुत चीज़ों में ना कंफ्यूज रहता है, इसकी ख्वाहिशें बहुत बड़ी बड़ी हैं और वो चीज़ें फुलफिल नहीं हो पा रही है ना, इस वजह से ये पर्सन बहुत ज़्यादा जेलिसी रखता है। फ्लर्टी नेचर का होगा, इसके ना गालों में डिम्पल पड़ता होगा, ओके। इसको रिस्ट वॉच पहनना बहुत पसंद होगा। इसकी हाइट सिक्स फीट हो सकती है, ब्राउनिश हेयर हो सकते हैं इसके, या हेयर कलर करा रखा हो ऐसा हो सकता है। अगर ये लड़का नहीं है ना तो ये लड़की भी है, ओके, तब भी ये लड़की ना बहुत चालाक है, सेल्फ सेंटर्ड बिहेवियर है इसका, और कहीं ना कहीं ना ये अपने मतलब से लोगों से जुड़ती है। अगर इसको किसी के साथ रिलेशनशिप में भी रहना है, इन केस ये आपके साथ रिलेशनशिप में भी थी, ठीक है, मैरिड वाला सीन नहीं है, तब भी ये अगर आपके साथ रिलेशनशिप में थी तो ये इसलिए थी क्योंकि आप फाइनेंशियली स्ट्रांग हैं, आपसे कुछ ना कुछ इसका काम निकल रहा था, जैसे आप इसका खर्चा उठा रहे थे, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपने इसको बोला हो कि हाँ ठीक है चल मैं तेरे को अपनी कंपनी में लगवा लूँगा, या तेरे को जॉब मिल जाएगी मेरी वजह से, मैं कहीं देख लेता हूँ या देख लेती हूँ, जो भी है मतलब आप देख लीजिएगा, एनर्जी बेस्ड रीडिंग होती है। तो ये अपने मतलब से ज़्यादा जुड़े हुए थे, काम का मुझे ज़्यादातर लग रहा है, और ये खुद ना कुछ भी नहीं कर पाते हैं, ये अपने में ज़्यादा उलझे रहते हैं और ये एक झूठ के लिए दस झूठ बोलते हैं, एक झूठ को छुपाने के लिए दस झूठ बोलते हैं, और उसी में ना फिर एक वक्त आता है कि खुद ही उलझ जाते हैं, इन्हें नहीं समझ आता है कि भाई कैसे चीज़ों से बाहर आया जाए। ओके, मेहनत करते हैं लेकिन उससे ज़्यादा ना इनकी इंटेंशन ये रहती है कि सामने वाले का मुझे मिल जाए, सामने वाला ना कोई मुझे ऐसे ही शॉर्टकट बता दे जो मेरा काम रातों रात बन जाए, मैं रातों रात जो है हिट हो जाऊँ, या रातों रात ना जो है मेरी लॉटरी लग जाए, मतलब शॉर्टकट में ज़्यादा जाते हैं। और ज़्यादातर ना ये पर्सन जो है मनी माइंडेड लग रहा है और उसी की वजह से ना ये पर्सन जो है आपसे कनेक्टेड था, ठीक है। इस पर्सन को ना आपसे कहीं ना कहीं ना वो आ, इस पर्सन ये पर्सन ना आपसे इसलिए भी कनेक्टेड हो सकता है, आप किसी ना हाईली पोस्ट पे होंगे, आपका बहुत नाम होगा, आपको बड़े-बड़े लोग जानते हो, ऐसा हो सकता है, या फिर आपसे कुछ सीखना होगा, वो चीज़ें हो सकती है, क्योंकि ये पर्सन ना हमेशा पैसों को लेकर ही सोचता रहता है, पैसा कैसे आएगा, पैसा कैसे कमाया जाएगा, या कब लॉटरी लगेगी। <laughs> तो ये उन चीज़ों में ज़्यादा रहता है ये पर्सन। इसको ये चीज़ें पता है कि हाँ लॉ ऑफ अट्रैक्शन जैसी चीज़ें होती हैं, वर्क करता है, आप जैसा सोचोगे वैसी चीज़ें होंगी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इसको ये चीज़ नहीं पता कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन होता है तो लॉ ऑफ कर्मा भी होता है। अगर आपको कुछ मैनिफेस्ट करना है अपनी लाइफ में तो उसके लिए एक्शन एफर्ट्स भी डालने होंगे, आपको ऐसे ही नहीं मिल जाएगा। यूनिवर्स सपोर्ट करेगा लेकिन उसके साथ साथ आपके एफर्ट्स भी मैटर करते हैं, ठीक है, आपका हार्डवर्क भी मैटर करता है। लेकिन इस इंसान की ना अलग ही लेवल की सोच है, ये इंसान थोड़ा खुद में ही स्टक है, खुद में ही ना डे ड्रीमिंग बहुत करता है, बहुत ही ज़्यादा स्टक रहता है, बहुत ही ज़्यादा। अगर ये रिलेशनशिप में भी है ना तो ज़्यादातर ट्राई करता है कि ऐसे लोगों के साथ रिलेशनशिप में आए, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये मल्टीपल रिलेशनशिप में रहा हो, वो चीज़ें भी हो सकती हैं। और ज़्यादा नहीं तो अगर अभी आप ही थे इसके फर्स्ट बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड, तो भी ये आपके साथ इसलिए रिलेशनशिप में आए थे क्योंकि आप एक अच्छी पोस्ट पे हैं, आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हैं और कहीं ना कहीं आपकी फैमिली भी अच्छी है। तो उस पर्सन को लगा था कि इन केस चीज़ें मैरिज तक जाती भी है तब भी इस पर्सन के साथ, यानी कि आपके साथ ना इस पर्सन का जो है फ्यूचर सिक्योर है। ओके, कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा ना self obsessed person, self centred behaviour, ऐसे टाइप का पर्सन मुझे लग रहा है।
और मनी माइंडेड टाइप का पर्सन है और यही आपसे चल रहा है। कहीं ना कहीं आप इस पर्सन की ना जो रियलिटी है वो बाहर लेके आ गए हैं और वही चीज़ इस पर्सन को चुभ रही है सबसे ज़्यादा। ये दूसरे का ना अच्छा होते नहीं देख सकता है। देख लेते हैं क्या गाइडेंस आ रही है। अपना पर्सपेक्टिव चेंज कीजिए, अपना नज़रिया चेंज कीजिए थोड़ा सा, ओके। मे बी शायद ऐसा हो सकता है कि कभी-कभी ना आप दिल के हाथों हार जाते हैं, ओके। कभी-कभी आप दिल की वजह से हार जाते हैं, आपको लगता है कि यार ये मेरा बहुत ही अच्छा और प्यारा वाला इंसान है, मतलब ये नहीं करता है बट मैं तो करता हूँ या मैं तो करती हूँ। तो ऐसा मत कीजिए, थोड़ा सा अपना माइंडसेट, अपना पर्सपेक्टिव चेंज कीजिए चीज़ों को देखने का, सिचुएशन को सिचुएशन को देखने का। लीड विद कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस के साथ लीड कीजिए और फेस फेयर एंड राइज, जो भी आपके डर हैं उनको फेस कीजिए और शाइन कीजिए, राइज कीजिए, ठीक है। और कहीं ना कहीं वही है कि जैसे आप होते हैं वैसे ही आप चीज़ें अट्रैक्ट करते हैं। तो अगर इनकेस आपको लगता है कि ये पर्सन आपकी लाइफ में क्यों आया या इस पर्सन ने आपके साथ ऐसा क्यों किया, तो कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है कि आपका भी थोड़ा बहुत नेगेटिव माइंडसेट हो सकता है या कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें होंगी, क्योंकि हर चीज़ ना घूम फिर कर ही आती है। तो अगर आपके साथ कुछ गलत हुआ है तो इनकेस कहीं ना कहीं आपने भी किसी के साथ गलत किया होगा। अब आप बुरा मत मान जाना, बट ये फैक्ट है, डायरेक्ट वे में नहीं इनडायरेक्ट वे में किया हो या कैसे भी, तो उस चीज़ का ध्यान रखिए। इसलिए थोड़ा अपना नज़रिया चेंज कीजिए और जो होगा वो बहुत ही अच्छा होगा आपके साथ। इसी के साथ रीडिंग का एंड करते हैं। सो या गाइज, रीडिंग अच्छी लगी होगी, रेजोनेट की होगी, की हो तो प्लीज़ like share comment कर देना। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, मुझे ज़रूर बताना रीडिंग कैसी लगी। और I know आज मैंने बर्थ डेट और बर्थ मंथ नहीं बताए हैं, सो कोई बात नहीं, मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग के साथ, तब तक के लिए बाय।